आइए नाजरीन, आज हम आपको लीमू का achar डालना सिखलाते हैं, जो कि हमने अपनी अम्मी से पूछ पूछ कर आज तैयार किया है। इसके लिए हमने फोर lemons लिए हैं, जो कि काफ़ी बड़े साइज़ के हैं, यानी कि ऑरेंजेस jithne हैं। साथ ही हमने ये achar के मसाले लिए हैं, जो कि हमने इसमें डालने हैं। सबसे पहले तो टू टीस्पून हमने flaked chillies ली हैं, यानी कि crushed chillies. mythre लिए हैं टू टीस्पून, यानी कि fenugreek seeds. Two teaspoon हमने kalounji के लिए हैं, इसको इंग्लिश में भी kalounji ही कहा जाता है, आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं। और ये अनियन सीड होते हैं। saunf ली है टू टीस्पून फुल fennel, और mustard सीड लिए हैं टू टीस्पून फुल, यानी कि rye. turmeric जो है यानी कि haldi, वो हमने वन टीस्पून फुल ली है और टू टीस्पून फुल जो है वो हमने salt का लिया है। अब सबसे पहले जो lemon है हम उसको मोटा मोटा छील लेंगे, यानी कि छिलका जो है वो हमने काफ़ी थिक उतारना है क्योंकि ये कड़वा होता है। दो हमने छील लिए हैं lemon और दो हमने बिना छीले रहने दिए हैं। अब हम इनको काटे लेते हैं। बारीक बारीक हमने इसकी क्यूब्स कर ली हैं। जितना भी टुकड़ा आपको पसंद हो कर लें, छोटा लीमू हो तो आप उसके चार टुकड़े ही कर लें, वही काफ़ी होंगे। और स्किन के साथ जो lemon था उसको भी हम स्लाइस किए लेते हैं इसी तरह ही। ये स्किन जो है ये बिल्कुल गल जाएगी और इसमें जो थोड़ी सी कड़वाहट होती है वो खटाई के साथ मिलकर बहुत मज़ेदार हो जाती है। लीमू का achar जो है ये ज़्यादा देर रखा नहीं जा सकता, इसलिए बहुत ज़्यादा ना डालें, इसको उतना ही डालें कि जितना तीन चार हफ्ते में आपकी फैमिली जो है वो खाकर ख़त्म कर सके। इसको बाकायदा हिलाना पड़ता है, हर एक दो रोज़ के बाद आप इसको हिला दें। अगर आप हिलाते रहेंगे तो ये करीबन फोर वीक्स तक आराम से आपके निकल जाएंगे इस achar के साथ। लीमू जो हैं वो हमने काट लिए हैं क्यूब्स में और टू टीस्पून जो salt था वो हमने अब इसके ऊपर डाल देना है और इसको अच्छी तरह से हिला देना है कि तमाम lemons पर जो है ये अच्छी तरह लग जाए। और इसको हमने रख देना है। इसको असूलन ढका नहीं करते, लेकिन हमको आदत नहीं है चीज़ को बिना ढके रखने की, तो हमने इसको ढक दिया है। इसके ऊपर कपड़ा वगैरह डाल देते हैं। अगले रोज़ lemon का और इसके जो छिलके का पानी है वो काफ़ी हद तक निकल चुका होगा। उसको अब आपने ड्रेन कर देना है जिस हद तक हो सके। पानी गिराने की वजह से जो नमक आपने इसके ऊपर लगाया था वो काफ़ी हद तक पानी के साथ बह गया होगा। तो इसमें एक टीस्पून जो है वो अब हम salt का और ऐड करेंगे। उसके बाद हमने सबसे पहले fennel डाली है यानी कि saunf, फिर हमने rye डाली है यानी कि mustard सीड, फिर हमने onion seeds डाले हैं यानी कि kalounji, फिर हमने crushed chillies डाली हैं और उसके बाद हमने वन टीस्पून फुल जो है इसमें turmeric का डाला है। अब हमने इसमें mythre डाले हैं यानी कि fenugreek सीड, और ये देखिए हमारी achar की जो चीज़ें हैं ये बिल्कुल मुकम्मल हो गई। कुछ लोग मसाला जो है उसको क्रश करके डालना पसंद करते हैं, लेकिन पुराने वक्तों में मसाला जो है वो क्रश करके नहीं डाला करते थे। ये जो सारा मसाला है ये इसमें जो लीमू का पानी अब और निकलेगा वो इसको चूस के फूल जाएगा और सॉफ्ट हो जाएगा, बड़ा मज़ेदार हो जाता है।
तो बनाते ही, डालते ही achar की जो खुशबू है वो आने लग जाएगी कि पता लग जाएगा सब आसपास के लोगों को कि achar डल रहा है घर में। और ये जो तरीका हम सिखा रहे हैं आज achar डालने का, ये एक बहुत पुराना ट्रेडिशनल तरीका है achar डालने का। कोई जब तक हम इसको ट्रेस कर सकते हैं, ये recipe कम अज़ कम कम अज़ कम जो है वो सौ, एक सौ बीस साल जो है पुरानी है। कुछ लोग जो है वो इसमें ऑयल भी डालते हैं ताकि ये ख़राब ना हो, लेकिन हकीकत तो यह है कि लीमू तो है ही पानी, तो जब भी ऑयल में पानी होगा वो ऑब्वियसली ख़राब होगा। अब जो है दिन में एक दो दफ़ा जब भी आप डिश के पास से गुज़रें इसको आप हिला के जाएं। दो तीन दिन के बाद ये achar जो है ये खाने के लिए बिल्कुल तैयार होगा। इस लीमू के achar में अगर आप चाहें तो ग्रीन chillies में थोड़ा सा सॉल्ट भर के उनको भी ऐड कर सकते हैं। उनमें भी चीरा लगाकर नमक भर लें, अगले दिन उनका पानी गिरा दें और उनको इस achar में ऐड कर लें, वो भी बहुत मज़ेदार हो जाती हैं। लीमू और ग्रीन chillies के achar का जो है वो चोली दामन का साथ है। खुदा करे कि ये आपको पसंद आए। इसके साथ ही हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।